दोस्तो जिस टॉपिक की आज मैं बात कर रहा हूँ, यह बहुत ही sensitive टॉपिक है धीरे धीरे लोग marital relationship को छोड़कर live-in relationship की तरफ जा रहे हैं बहुत सारे लड़के और लड़कियां जो hostels में रह रहे हैं, जो studies कर रहे हैं वो शादी नहीं करना चाहते हैं, बलकि एक दूसरे के साथ बिना किसी commitment के live-in relationship में रहते हैं एक बहुत बड़ी आबादी ऐसी है, जो live-in relationship में कुछ महीनों से नहीं, बलकि कई-कई साल से रह रह रही है और बहुत सारे relationship ऐसे भी होते हैं जिसमें live-in relationship में रहते हुए बिना शादी किये उनके बेटा ये बेटी यानि की बच्चे भी पैदा हो जाते हैं एक वक्त ऐसा आता है कि जब live-in relationship में रहते रहते एक वक्त निकल जाता है उसके बाद लड़कियां लड़कों से demand करती हैं कि अब हमें शादी कर लेना चाहिए और उसके बाद properly हमें settle हो जाना चाहिए फिर ऐसी situation जब create होती है तो अकसर बहुत सारी relationship में ये देखा गया है कि लड़के शादी के लिए agree नहीं करते क्योंकि वो pre-minded थे कि हमें सिर्फ live-in relationship में ही रहना है शादी के contract में नहीं बन रहा है ऐसी situation में जब लड़कियां ज़ादा जोर जबरदस्ती लड़कों के साथ करती है उनको pressurize करती है और लड़के नहीं मानते तो फिर उसके बाद एक आखरी हत्यार लड़की के पास होता है वो है Indian Penal Court की धारा 376 जो कि सीधे सीधे rape का एक allegation है और rape का allegation Supreme Court की guidelines के अनुसार अगर कोई भी लड़की rape का allegation लगाती है या कोई भी sexual assault, sexual offense का allegation लगाती है तो थाना चौकी परभारी या थाना इंचार जो होता है उसका सबसे पहला काम यह है कि वो पहले उस पे F.I.R. registered करे और F.I.R. registered करने के बाद उसमें investigation inquiry शुरू करे तो friends कहने का सीधा purpose यह है कि अ आपकी खराब हो गई है लड़की के साथ आपके तालुकात खराब हो गए है और आपके खिलाफ 366 की F.I.R. हो गई है तो अब यह जो मैं आपको केस बताने जा रहा हूँ यह सिर्फ आप ही के लिए है Honorable Supreme Court में जुलाई के महीने में एक बहुत शानदार judgment पास की थी इस judgment का नाम है अनसार मुहमद वर्सिस स्टेट अफ राजिस्थान जिस केस की मैं बात कर रहा हूँ यह केस राजिस्थान के अंदर वहा था जिसमें एक लड़का अनसार मुहमद एक लड़की के साथ live-in relationship मे चार साल तक रहा चार साल उस relationship में रहने के बीच में इस इन दोनों लड़का और लड़की के संबंदों से एक बेटी भी पैदा हुई और किसी वज़ा से दोनों की relationship खराब हो गई लड़की ने अनसार के ऊपर allegation 1376 के अंदर ये लगाया कि इस वेक्ती ने मेरे साथ rape किया है अनसार ने anticipatory bail के लिए राजिस्तान हाई कोर्ट में अपलाई किया राजिस्तान हाई कोर्ट ने anticipatory bail देने से मना कर दी और अनसार ने उसके बाद honorable supreme कोर्ट के अंदर गुहार लगाई और अपनी bail की गुजारिश की फ्रेंड्स honorable supreme कोर्ट ने जो इस पे observation दी है वो बहुत ही काम की है बहुत इशांदार है और बहुत सारे cases के अंदर ये milestone precedence बनने जाएगी honorable supreme कोर्ट ने कहा है कि अगर कोई भी लड़की किसी लड़के के साथ live in relationship में रह रही है तो जरूरी नहीं है कि इसको rape consider किया जाए एक relationship जिसमें लगातार चार साल तक आपके आपस में शारदीक संबंद बने एक दूसरे के साथ husband और wife के nature वाले relationship में आप रहे इस बीच में आपने कभी कोई police को complaint नहीं की आपकी मर्जी के खिलाफ कोई भी sexual offense नहीं हुआ जो भी चार साल की relationship थी वो relationship लड़की की मर्जी से लड़के ने बनाई थी अगर किसी भी वज़ा से ये relationship खराब होती है तो इसको rape का नाम नहीं दिया जा सकता फ्रेंड ये judgment राहत बन कर आई है उन तमाम लड़कों के लिए जो live in relationship के नाम पर 346 की FIR में या तो वो jail के अंदर हैं या वो किसी भी stage पर अपने आपको परिशान महसूस कर रहे हैं फ्रेंड इस judgment के अधार पर बहुत सारे लड़कों की जान बचेगी बहुत सारे accused persons को रहत मिलेगी और अगर किसी को बेल लेने में कोई परिशानी हो रही है तो अंसार वर्सिज स्टेट अफ राजिस्थान के आधार पर आप honorable किसी भी high court के अंदर या supreme court में आप बेल भी ले सकते हैं अगर आपको कोई भी परिशानी अपने criminal procedure के अंदर आ रही है किसी भी criminal case के अंदर आ रही है या आप कोई advice मुझसे लेना चाहते हैं तो आप मुझे inbox मिली सकते हैं जिसका मैं आपको timely reply करने की कोशिश करूँगा और last day मेरी आपसे request है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच् आपको सब्स्राइब और इस